बेश्ट लैप्टॉप अंडर 40,000 जीना दोस्तों अगर आपका बज़े 40,000 के आसपास है तो इस प्राइज रेंज में आपके लिए कौन सा लैप्टॉप सही रहेगा इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ तो अगर आप एक student हो learning purpose के लिए laptop खरीदना चाहते हो या फिर अगर आप टीचर हो online पढ़ाने के लिए laptop लेना चाहते हो या फिर अगर आप Photoshop, CorelDraw, Illustrator जैसे software सीख रहे हो उसकी उपर practice करना चाहते हो तो इस purpose के लिए अगर आप laptop खरीदना चाहते हो तो इस price range में कौन सा laptop सह तो दोस्तो 35,000 से लेकर 45,000 के price range में मैंने लग बग यहां पे 6 laptop पिक है और इन्हें price point की सबसे arrange किया है मतलब सबसे पहले मैं कम price वाला यहां पे बता रहा हो तो हमारे list में number one position पे है HP का 14S laptop इस laptop के अंदर जो प्रोसेजर है वो Intel का i3 11 generation का प्रोसेजर आपको देखने मिले और इसमें RAM मिलेगी आपको देखने 8GB RAM और इसमें जो graphic है वो Intel का inbuilt graphic Intel EOSD graphic inbuilt मिलेगा आपको और जो storage है वो 256GB SSD storage मिलेगा हाला कि यह कम storage है लेकिन यह SSD storage है as compared to hard disk SSD हमेशा बेतर रहता है faster reliable रहता है उसके साथ इसमें जो display आपको मिल रहा है वो 14 inch का display आपको मिलेगा micro edge anti glare display म exability यहां पर रहेगा Windows 11 आपको pre install मिलेगा Microsoft Office 2021 भी pre install मिलेगा और dual speaker रहेगा साथी में इस laptop का weight जो है लगबग देड की easy के आसपास है तो carry करने के लिए यह बहुत ही easy laptop है आप अगर MS Office और regular task करने वाले हो तो आपके लिए best laptop है इसे आप consider कर सकते क्योंकि इसकी price है लगबग कम मिलेगा card offer वह पे available है और अगर आप यह laptop purchase करने का सोच रहे तो इसकी best buying link मैंने description में दी है आप वहां से इसे purchase कर सकते हैं हमारी price range में दूसरा laptop है honor का magic book 14 जी हां यह है AMD Ryzen 5 5500 processor के साथ इसमें 14 inch आपको FHD IPS anti-glare display मिलता है इसमें processor तो खास ही है लेकिन RAM भी खास है RAM इसमें 16GB आपको मिलता है जी हां दोस्तों इसमें 16GB के RAM की वज़े से आप इन्हें Photoshop Corel RAW और Illustrator जैसे software के लिए use कर सकते हैं आसानी से इसमें जो storage आपको मिलता है 512GB SSD storage मिलता है आगे यहां पे storage भी अच्छा कास है Windows 11 pre-install मिलेगा fingerprint login मिलेगा यह metal body के साथ आता है पुरा और backlight keyboard मिले 15.6 इंच ऐसे दो अलग-अलग sizes मिलते हैं लेकिन अगर आप 15.6 इंच लेने जाओगे तो यहां पर RAM जो मिलती है आपको 8GB की RAM होती है तो अगर आप 14 इंच का लेते हो तो वह आपको 16GB का RAM मिलता है मुझे पता नहीं इन्होंने ऐसा क्यों किया है लेकिन अगर आप 15.6 इं इंच स्क्रीन में जाते हो तो उसका प्राइज आपको यहां पर देखने मिलेगा 37,000 के आसपास क्योंकि आप 8GB RAM आपको मिलती है 15.6 इंच स्क्रीन में तो इसका प्राइज आपको 37 यह 36,000 के आसपास आपको मिल जाएगा काड ओफर के साथ 35 में हो जाएगा यह और इस लै 14 इस था लेकिन यह जो 14 इस है यह है ryzen processor के साथ यहां पर ryzen 3 प्रोसेसर आपको मिलता है fifth generation का इसमें और यहां पर storage कितना मिल रहा है 512gb मिल रहा है 256gb जो हमने hp14 इस इंटेल के साथ देखा था यहां पर आपको 512gb मिल रहा है ryzen प्रोसेसर के साथ 14 इंच यहां पर रेडन ग्राफिक्स इन विल्ड मिलेगा और इसकी जो प्राइज है बेसिकली 42,000 के आसपास है अगर आप ओफर में देखोगे तो यह 40,000 में आपको मिल जाएगा तो यह लेफटाप भी आप कंसीडर कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि हाँ HP ब्रैंट के साथ ही जाना है त आपको यहां पर FHD OLED इस्प्ले मिलता है इसमें जो प्रोसेजर रहता है बिसिकली वह आए 311 जनरेशन का प्रोसेजर आपको मिलेगा यह थीन लाइट वेट लैपटाप है और 8GB रैम आपको मिलती है 256GB स्टोरेज के साथ Office 2021 प्री इंस्टॉल रहेगा Windows 11 रहेगा Intel का इंटे कर सकते हैं और स्टोरेज भी आप एकस्पांड कर सकते हैं तो यह यहां पर प्लस पॉइंट है अगर आप एकस्पांड करना चाहिए तो आप कर सकते हैं और इसकी प्राइज है लगबग 42,000 के आसपास और ओफर में यह आपको 41-40,000 में मिल जाएगा दोस्तो तो इस लैप लैपटाप और यह इंटेल आए थ्री 12th जंडरेशन प्रसेसर के साथ आता है आए थ्री यानिकी इंटेल के आए थ्री में यह ट्रेशन लेटेश्ट प्रसेसर आपको देखने मिलेगा 12th जनरेशन वाला साथी में यह जो स्क्रीन है इसकी 15.6 FHD आपको देखने मिलती है थ प्राइज पॉइंट पे एक ही लैपटाप ऐसा है जो आपको यह दो साल की औरंटी यहाँ पे दे रहा है और यह पास चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है एक घंटे के अंदर लगबग 80% तक यह चार्ज हो जाता है यह लैपटाप की अभी जो प्राइज अमेजन पे दि जो है रेडमी बुक प्रो इंटल को आइफाई 11 जनरेशन प्रोसेसर के साथ आता है एच सीरीज का 11 जनरेशन का यह प्रोसेसर आपको मिलेगा आइफाई वाला और 15.6 इंच यहाँ पे स्क्रीन आपको देखने मिलेगा इसमें 8GB RAM रहेगा 512GB SSD श्टोरेज आपको मिलेगा इसमें Windows 11 पर इंस्टॉल रहेगा और पीस भी यहाँ पे 2021 आपको मिलने वाला है और साथी में इसमें स्टोरेज भी अपग्रेड आप कर सकते हैं तो यह लैपटॉप जो है आपको मिल रहा है आई 511 जनरेशन का प्रोसेसर जो की कपी अच्छा प्रोसेसर आई 3 से एक सकते हैं तो यह जो 6 लैपटॉप मैंने आपको बता है यह बिसीकली अगर आप स्टुडेंट हो टीचर हो या फिर ग्राफिक स्टुडेंट हो तो उनके लिए अलग अलग प्राइज पॉइंट की सबसे लैपटॉप बता है मैंने तो इसमें से आप कोई भी एक लैपटॉ लिंक दीए वहां से आप इने पर्चेस कर सकते हैं और यह लिंक मैं हमेशा अपडेट करता रहता हूं सो दैट सिट गाइज मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर तब तक के लिए अपना खयार रखें सीखते रही है सीखाते रही है बाइबाइ